जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के ब्रह्मा सीरीज में आज हम साइंस टॉपिक प्रारंभ कर रहे हैं। This science को समझे तो साइंस आप भी समझते हैं, साइंस का तीन भाग होता है। एक भाग होता है फिजिक्स, एक भाग होता है केमिस्ट्री और एक भाग बायोलॉजी। मतलब तीन भाग होता है। यदि हिंदी में से कहें तो भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान। तो आज हम सबसे पहला टॉपिक भौतिकी प्रारंभ करते हैं। और भौतिकी में देखें तो अब आपको क्या पढ़ना है, वो है यांत्रिकी। आज जो टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो है यांत्रिकी। आज का वीडियो में यांत्रिकी के बारे में बताएंगे। इससे पहले आप वीडियो हमारे वीडियो प्लान समझिए। पहला वीडियो गाइड वीडियो जिसमें एनालिसिस करते हैं क्वेश्चन और सिलेबस को, मतलब क्वेश्चन और सिलेबस के क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है इसका हम लोग पूरा एनालिसिस करके देते हैं। इसके बाद टेस्ट वीडियो, टेस्ट वीडियो लगाने से आपको टॉपिक वाइज रिवाइज हो जाता है और जो भी कमी है उसे पूरा करने में आपको कहीं ना कहीं मदद मिलता है। और एक्सप्लेनेशन वीडियो के माध्यम से आपकी हर वो कमी, आपकी हर वो समस्या, आपकी पूरी समस्या को हम, हम समाधान करने का कोशिश करते हैं। तो ये ब्रह्मा सीरीज जो भी सड़सठवीं BPSC देने वाले हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, वो इस चैनल से ज़रूर जुड़े, क्योंकि आपके लिए ही ये वीडियो बना रहे हैं। साथ ही जो भी दरोगा या अदर कंपटीशन, कोई भी कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं तो वो भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि उनके लिए भी इसमें विशेष ध्यान रखा गया है। तो चलिए हम लोग वीडियो प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो हम बताए कि वो यांत्रिकी से आज चर्चा करेंगे। तो यांत्रिकी में आप देख लीजिए कि क्या-क्या आपको पढ़ना है। यांत्रिकी में चार टॉपिक है जो आपको पढ़ना है। पहला है मापन। मापन देखें तो मापन का भी दो भाग होता है। एक भाग जो है मापन और माप करने की मात्रक। पहला में मापन में हो गया इकाई, जिसे मापन या इकाई, दूसरा हो गया मात्रक। तो मापन के बाद गति, गति के बाद बल और गुरुत्वाकर्षण। तो आप टोटल कितना टॉपिक हो गए? मापन, गति, बल और गुरुत्वाकर्षण, टोटल चार टॉपिक। इस चार टॉपिक में आप सबसे पहले ये समझिए कि मापन से आपको क्या पढ़ना है। मापन से यदि देखिए तो ऐसा मात्रक, इसका ऐसा मात्रक क्या है, जैसे दाब का ऐसा मात्रक, बल का ऐसा मात्रक, विद्युत धारा का ऐसा मात्रक। और इकाई में देख लीजिए विभवांतर का इकाई, विभवांतर से क्या मापा जाता है, यहाँ से पूछता है।
कोई भी यंत्र, जो भी यंत्र है, बैरोमीटर से क्या मापा जाता जाता है, तो मतलब इस टाइप से आपका क्या हो रहा है, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये टॉपिक में यदि क्वेश्चन देखें तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है मात्रक या मापन से। तो यहाँ आपको इसको बहुत गहनता से याद रखना है। थोड़ा पीटी फैक्ट है, मतलब रटाफिकेशन है, आपको रटना पड़ेगा थोड़ा बहुत, तो कोई दिक्कत नहीं है। कभी कभी थोड़ा रटना भी पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, आप रट सकते हैं, क्योंकि आपको सड़सठवीं BPSC पास करना है ना, तो आपको थोड़ा बहुत तो रटना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है, उतना होते रहता है, आप थोड़ा पढ़िए। इसके बाद जो समझने वाला है उसको ज़रूर हम समझाएंगे। यदि इसमें देखें तो गति से क्वेश्चन नहीं आ रहा है, बल से एक बार अभी तक में क्वेश्चन आया है, बीच में क्वेश्चन का क्राइटेरिया कम कर दिए थे। मात्रक एवं बीमा, मात्रक एवं बीमा या मापन, ये टॉपिक आप क्या कीजिए, पढ़िए। ये टॉपिक से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। गति से यदि पूछा है तो वो फार्मूला से पूछा है, अभी तक एक क्वेश्चन पूछा है वो भी फार्मूला से। इसके बाद यदि बल से देखें तो बल में भी फार्मूला से ही पूछा है, वो लॉ जो है उस लॉ से। इसके बाद जो है आपको गुरुत्वाकर्षण से, गुरुत्वाकर्षण से भी एक क्वेश्चन ही आया है, वो बयालीसवीं में, अभी बीच में नहीं आ रहा है गुरुत्वाकर्षण से, लेकिन गुरुत्वाकर्षण से भी फार्मूला से ही क्वेश्चन पूछता है। तो आप ये समझ गए कि आपको क्या सब पढ़ना है। ये देख लीजिए, ये साइंस जो है थोड़ा कंसेप्चुअल चीज़ है। मात्रक ही एक ऐसा टॉपिक है जहाँ थोड़ा रटने वाला है, नहीं तो इसके बाद हर टॉपिक समझने वाला है कि थोड़ा कंसेप्चुअल टॉपिक है, तो आपको पढ़ने में मज़ा आएगा क्योंकि साइंस है, तो इसको एकदम इंजॉय कीजिए और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।